prashant kishor ने अगर किसी की सबसे ज्यादा मुश्किलें बढ़ाई है तो उस पार्टी का नाम है RJD, क्योंकि RJD के ऊपर जिस तरीके से प्रशांत किशोर हमलावर हैं और एक एक करके प्रशांत किशोर RJD की जिस तरीके से बखिया उधेड़ रहे हैं, ये बात बताता है कि RJD के लिए आने वाला जो चुनाव है 2025 का वो आसान नहीं होने वाला है। लगातार जिस तरीके से प्रशांत किशोर हावी हैं, हमलावर हैं, क्या कुछ कह रहे हैं और लालटेन को लेके क्या कुछ बोल गए हैं प्रशांत किशोर, ये आपको जानना चाहिए, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. मैं आपको बता दूं कि प्रशांत किशोर jan suraaj के सूत्रधार जो आजकल लगातार एकदम से एक्शन मोड में बैठे हुए हैं और खासकर RJD को लेकर वो खूब निशाना भी साध रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि तीन यहां पे बड़ी पार्टियां हैं, लेकिन जिसमें जिसमें सबसे ज्यादा प्रशांत किशोर को लेकर हलचल है वो है RJD, क्योंकि मेरे आने से उनके लालटेन से किरासन तेल निकल रहा है। अब किरासन तेल वो किसको कह रहे हैं आप समझिए, वो बता रहे हैं कि माइनॉरिटी जो वोटर है, जो मुस्लिम वोटर हैं, वो धीरे धीरे करके RJD से खफा हो रहे हैं, निकल रहे हैं और इसी वजह से RJD परेशान है और इसी वजह से मुझे बता रही है कि मैं बीजेपी का बी टीम हूं। मतलब कि अगर वो चाहती है मुसलमानों के वोट को और वो बीजेपी के नाम पे उन्हें अलग करना चाहती है मुझसे, जबकि सच जो है वो सबके सामने है, सच को प्रत्यक्ष को कोई प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती और इसी वजह से उनके अंदर सबसे ज्यादा बेचैनी है, क्योंकि उनके लालटेन का किरोसिन तेल जो है वो धीरे धीरे करके निकल रहा है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि उनके पार्टी से जो कुछ लोग जुड़ के जुड़े हुए थे, जो मेरे पार्टी में अभी आ गए हैं, भाग के आ गए हैं और पहले से ही जो है शुरू से ही उनके पार्टी का जो पतन है वो शुरू हो चुका है। अब धीरे धीरे करके उनके कार्यकर्ता मेरे साथ जुड़ रहे हैं और ये बात भी वो खुद बता रहे हैं। पहले तो पत्र लिख के बोल रहे हैं कि भाई इस पार्टी से आपको दूर रहना है, उसके बाद पांच लोगों का जो है वो अपने पार्टी से निष्कासित कर देते हैं जगदानंद सिंह फिर से वापस से पत्र लिख के। और इस बात के ऊपर भी प्रशांत किशोर खूब चुटकी लेते हुए नजर आए। उन्होंने कहा कि अब इनकी ये नौबत आ गई है कि इनको पत्र लिखना पड़ता है, अपने कार्यकर्ताओं से ये कहना पड़ता है कि प्रशांत किशोर के जो भी प्रोग्राम हो रहे हैं, जो भी उनका काम हो रहा है, उसके अंदर तुमको दिखाई नहीं देना है। और अभी फिर से उन लोगों उन्होंने पांच लोगों को निष्कासित भी कर दिया पार्टी से। ये बात बताता है कि मेरे आ जाने से सबसे ज्यादा किसी पार्टी में हलचल है तो वो RJD है, सबसे ज्यादा कोई परेशान है तो वो लालू प्रसाद यादव और Tejashwi यादव हैं, और सबसे ज्यादा किसी की मुसीबतें बढ़ी है तो वो RJD जो bihar की एक टाइम पे बहुत बड़ी पार्टी रही है वो है। उन्होंने ये भी बताया कि इस बार का चुनाव इनको इन लोगों के लिए आसान नहीं होने वाला। हर एक पार्टी के ऊपर उन्होंने निशाना साधा, लेकिन RJD को खास तौर पे आड़े हाथ लिया।
क्योंकि RJD लगातार प्रशांत किशोर को बीजेपी की बी, बी टीम बता रही थी और बी टीम बताने का एकमात्र मकसद था कि जो मुस्लिम वोटर है जो प्रशांत किशोर की तरफ अपना झुकाव देखने लगे हैं, प्रशांत किशोर की तरफ जाने लगे हैं, उनको रोका जाए। और इसी वजह से उन्होंने बीजेपी का नाम लिया, क्योंकि बीजेपी और मुस्लिम वोटर में एक तरीके से देखा जाता है कि थोड़ा बहुत अलगाव है और इसीलिए उन्होंने बी टीम बताया। और अब प्रशांत किशोर जिस तरीके से मुसलमानों के ऊपर एक तरीके से मेहरबान है, पचहत्तर सीट सीटें देने का वादा कर रहे हैं, इस वजह से मुसलमान जो है उनके साथ ज्यादा जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने रुपौली उपचुनाव का भी जिक्र किया कि जो इस एम वाई समीकरण का ये लोग बात करते हैं, कहां गया रुपौली में एम वाई समीकरण? पंद्रह हजार जहां पे यादव, पैंतालीस हजार लगभग मुसलमान और बीमा भारती को जो वोट पड़ते हैं वो मात्र तीस हजार। तो कहां गया इन लोगों का एम वाई समीकरण? एम वाई समीकरण पूर्णतः टूट गया है, बिखर गया है और इस बात को इन लोगों को समझना पड़ेगा। और इस बार का चुनाव आसान नहीं होने वाला। सबसे ज्यादा कोई पार्टी परेशान है तो वो RJD की पार्टी है और सबसे ज्यादा मुश्किलें बढ़ी है तो वो RJD की ही मुश्किलें बढ़ी है। बाकी इस खबर को लेकर, इस जानकारी को लेकर और प्रशांत किशोर जिस तरीके से एक्शन मोड में है और किरोसिन तेल निकलने की यानी मुसलमान वोटरों को निकलने की बातें कर रहे हैं, बता रहे हैं कि वो RJD से अब निकल रहे हैं, इस खबर और इस जानकारी को लेकर आपको क्या लगता है? क्या सच में जो मुसलमान वोटर हैं वो RJD से अब दूरियां बरत रहे हैं और प्रशांत किशोर की तरफ कूच कर रहे हैं? आप कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक जरूर पहुंचाइए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।